हम उसकुल खांदान से आते हैं कि भगवान स्री राम चंद्र जी को नईया पार लगाने वाले हैं वो हम केवट महराज के संतान है एक लब के संतान है आपके दुख दर्द अगर सही अगर करना है तो सब से पहले एक रोटी कम खाईए लेकिन अपके बच्चे को परहाईये उसको काबिल बनाएए इस राज में सर उठाके चलने के लिए पैसा और पावर पैसा पावर के लिए पैसे के के आसर पर कल यानि सुक्रवार को अरंगवाद जिले के नवी नगर प्रखंड स्थित केर का पंचायत के कराई में स्थित्सियों मंदिर के प्रान पर्तिस्ठाई यग में सामिल हुए और पूजा अर्चना की इस मौके पर मुके सहनी ने विदिवत तरीके से महादेव की ग्राम वासियों तथा देश प्रदेश की सुक्ष सम्रिदी की मंगल कामना भी की वही मुके सहनी ग्राम इन वासियों को संबोधित करते हुए क्या कुछ कह रहे हैं पहले आप वो सुने आज महा सिवरात्री हैं हम लोग सनातन धर्म को मानते हैं और हम लोग हर धर्म में आस्ता लगने रखने वाले लोग हैं हम उसकुल खांदान से आते हैं कि भगवान स्री राम चंद्र जी को नईया पार लगाने वाले हैं वो हम केवट महराज के संतान है एक लब के संतान है अमर सही जुबा सनी के संतान है पूलन देवी के संतान है और हम लोग आज अपने आपको इस बिहार परदेश में इस राज में संधर्श कर रहे हैं तो सातियो आज इतना ही उत्सा से उमंग से आज हम भोले नाजी का आज अराधना कर रहे हैं उनको अज भगवान को मानते हैं उसी तरीके से आपको इस धर्ती पे इस राज में इस देश में सर उठाके चलना है तो दो काम करना है जितना सद्धा से भगवान को आप मानते हैं उतने सद्धा से उतने ही अच्छे सोच से आप भगवान को क्यूं मानते हैं आप उनके पास अपने दुख दर्द लेके जाते हैं आपको विश्वास है कि आपका दुख दर्द जो है वो दूर होगा उतना ही अच्छे सोच रखकर आपके दुख दर्द अगर सही अगर करना है तो सबसे पहले एक रोटी कम खाईए लेकिन अप्पे बच्चे को परहाईए लिखाईए उसको काविल बनाईए आप दिन रात मंदिर में बैटकर कितना भी घंटी बजाईए कितने भी संकर्जी को जल चरहाईएगा आपका बेटा否 ट्रण नहीं बने गगा आपका बेटा करने बनेगा औस क्रांब अध्यों बनेगा वह इसकुल जाएगा बरहाई लिखेगा तब लिए यह इस पी कर ट्लक्टर यह इस डियोँ विडियो यह द्ञाना अधर्ष बनेगा यह चपरासी क्यों नहों जब परहएगा लिखेगा तब बोचा प्रासी भी बनेगा वरना इसलिए सबसे पहले अपने बच्चे को पढ़ाई लिखाए काविल बनाई जब अपने लिखे लेगा काविल होगा तो दो रुपया कमाएगा अजब दो रुपया कमाएगा तो सर ख़ड़ा करके तर उचा करके कहीं पर 가खा उनको दुनिया के संसार कि कोई लोग उनको उंको गुब्राह नहीं कर सकता है और वासरा प्रस फोडुल पलश्यों साहब ने हमारे समिधानrence यह हर नागरिक के लिए समीधानुनेकश की कि न्टार के में रहेकर उनको लाब मिलता है सरकार के साथ रहेकर और इस सरकार आप बनाते हैं आपके पास वो सकती है वो ताकत है वो भूट वैंग की ताकत है कि आपके भूट बैंग से देश का परधान मंत्री बनते हैं आपके भूट बैंग से राज का मुख मंत्री बनते हैं आपके भोगली के बटन में हाथ में इतना ताकत है कि आप रेराज का मुखमंत्री बनाते हैं आप अपने अधिकार के लिए संघर्ज करेंगे तो आज एक तो प्रहा लिखा कि बच्चे को आगे बराईए दूसरा अपने अधिकार के लिए संघर्ज कीजिए जैसे मैं कर रह मेने पर नोक्री करता था यानि कि रोज का 30 रुपया पे महनत में मंदारी के रास्ते पे चला वी है आप लोगों के साथ किया ओर बैक्त गुशलिये और अगर आथकार राधिकार है के शक्यार प्रूश करना अपना है है अजादी के 75 साल बीत गया आप वहीं का वहीं है आज आप कितने गरीबी में जिंदगी जी रहे हैं तो इसके लिए आपको सोचना परेगा यह समस्या दूर कैसे होगा आपके अंगली में जो दम है बटन दवा के होगा पावर आएगा या पैसा या पावर दोईची चाहिए इस राज में सर उछाएं के चलने के लिए पैसा और पावर पैसा कमाने के लिए परहाइ लिखाई करना पर परेगा काबिल बनना परेगा लिएत पैसे कि आप सकता नहीं है पावर के लिए संग्धर्ष की आप सकता है त Testament है आज हमको भी बोला जा रहा है मगर कल चाहूंगा तो कल राज में मंत्री बन सकता हो केंदर में मंत्री बन सकता हो यह ताकत है लेकिन यह कैसे हो सकता है यह इसलिए हो रहा है कि पुरे भिहार राज के लोगों ने खास करके निशास समाज के सभी उपजाती ने माल लिया कि सन अब मला मेरा नेता है आप हमारे साथ हैं आज इसलिए आज हमें लोग मानते हैं आज वो नहीं देखना चाहेगा कि आप अच्छे स्कूल में पढ़ रहे हैं वो देखना नहीं चाहेगा कि अच्छा घर आपका है वो चाहेगा कि आपका पाप दादा जी आपका पिता जी आप लोग गुलाम बन बन के थे और आज भी घुलाम बनके रहें वह नहीं चाहेगा कि बिहार राज में मंत्री बनिए आप भी सरकार बनिया अभी मुक्मंत्री बनिए वह नहीं चाहेगा वह आपको दबा के रखेगा ऐसा भी 20% समाज में लोग यह तो इसके लिए आपको संघर्ष करना लेकिन उनको उठा लिया गया ताकि वह ना आगे बर पाए आज मेरे साथ भी हुआ जो हुआ वह मेरे साथ नहीं हुआ यह आपके साथ हुआ क्योंकि उन्होंने देखा कि एक मुकेश सनी एक मला का बेटा संघर्ज करके मुमे जैसे सहर गया वहां से बिहार में आया अपने जगा बना लिया और आज इनका समाज इनके पीछे चल रहा है आज यह गारा सीट मांग रहे हैं हिसेदारी कल एक कावर मांगेंगे अकल 101 सब्सक्राइब है तो उन्होंने मुकेश सनी को पीछे नहीं किया वह आपको पीछे किया इसलिए कि क्यूंकि आप आगे ना बर पाएं आप अपना सही हाग नहीं मांग सकते हैं इस राज में अपका 15% अबादी है आप बिहार में राज में सरकार जिसको चाहें को उसको ब परक्ति बनने के लिए दो काम करना है एक तो बच्चे को परहा लिखा के काविल बनाना है अदूसरा आपके अपने अधिकार के लिए संधर्स करना है जैसे मैं कर रहा हूं और आप लोगों ने भी किया आज जिस मकाम पर मैंने पहुचा यह मेरे दम पर नहीं पहुचा और निशाथ के सभी उपजाती ने हमें नेता माना तो इसलिए संघर्स करके इस मकामता हम लोग पहुचे हैं जो लोग हमें गले लगाना चाहते हैं हम भी उनको गले लगाएंगे उनको अगर फूप फून की पानी की आप सकता गिरेगा हम पानी देने के लिए तैयार रहने हम वह एकलब के बंसज हैं हम तो गुरु देख्षा में तो अपने मालू महना हमने अगुठा दे दिया जबकि हम उस गुरु से ग्यान नहीं लिए थे हमने तो उसी पूर्टी पे एक मिट्री के मुर्टी बनाके हमने उनको पूजा किया और हमें सक्ति प्राप्त हुआ औ किस स्रे ब्लाटेटाचै को नदी पार किये थे स्क्रañए परवू राम चंद्र जी ने हमारे पुर्वंच को कहा कि मांगे क्या चाहिए हमारे उस्समारों करकरें का तो नहीं तो आपको कुदम लगना प्रवूर और नहीं है जो लोगों का नहीं है और हमें दूर कर दिये आज जैसे पूजा यागर आज जब पांच यार चाहजार साल पहले कि अगर बात किजेगा सिपुजा हम लोगों का देन है हम लोग करते थे इसके भी बदीण कहानी है वो भी समय आयगा तो बात होगा लेकिन बीच में से हम इनकर रोक दिया जाता है कई कई पे हमारे हाथ से लोग पानी नहीं पीते हैं कुछ लोग ऐसी भी हो गए कहीं पर हमें मंदिर में नहीं देते हैं तो ऐसे भी जगह है तो इस खाड़ी को हमें दूर करना है और जब दूर होगा समाज में समानता आएंगे तब आगे होगा और संसार में जब एक सरीका होगा तब संसार हमारा आगे बढ़ेगा अगर इस संसार में कुछ ही लोग अमीर होंगे एक ही बैक्ति के पास 20 लाग कर रुपया हो अकिसी कपास 20,000 भी ना फो फिर कैसे चलेगा इसंसार तो इसलिए यहां पर सब के पास होना चाहिए सब के दो वक्त के रोटी मिलना चाहिए सब को भूग लगता है तो खाना चाहिए चाहुँआ वह अमीर आदवी हो या गरीब आदवी और नहीं हो इसके लि न money जब आपके साथ हो तो उ ко बढ़ने के लिँए और जब आपके साथ हो तो उतके साथ मा आगे बरने के लिए cac bakery आप ने वीईपी सुप्रीम मुके सहनी को सुना जिनका और कहना है कि प्रभु की सक्थिसे हमें भेथर करने की सक्थि मिलती है मेरी हमेशा से यह कोसिस रहती है कि मैं समाज के प्रती अपने दायतों को बहतर तरीके से निभा सकूँ इस मौके पर मुकेश सहनी ने उपस्तित लोगों से यह भी कहा कि वह अपने बच्चे की पढ़ाई पर विसेश ध्यान दे रहे हैं क्योंकि सिक्षित होकर ही समाज में बदलाव ला करें वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद